दोस्तों, मैं आप सबको दिल से धन्यवाद देता हूँ। हमारा परिवार दस हज़ार मेंबर्स की गिनती पार कर चुका है। पर मेरे कुछ सब्सक्राइबर, जो सब्सक्राइबर से ज़्यादा मेरे दोस्त रहे हैं और हमेशा मेरे हर पहलू में मेरा हौसला बढ़ाते रहे हैं, उनका स्पेशल धन्यवाद। अभी पी, चैटू भाई, Thakur Azad Singh, voice sense destin, voice of RT से Ravi ji, Shabir Ahmed, the Indian underdog, Hema Garg, Mamta Yadav, Vibhakar Rathore, S S Abhishek Singh, Lucky Sahil, Suraj Mishra, Sonu Sonu ji, Rizwan Khan, Diljale Ajay, Mohammad Shahbaz, Lord Baha, Siddhant Chandra, Avneet Kaur, Reema Roy, Varsha Varsha, Sameera Fatima, Chintu Kumar, Aman Pahal, Pankaj Sanatan Dharm, Hema Itkar, Saba Naz, Devasmito Das, Ram Nagari, Sana Sheikh, Hashmeet, Saurabh Garg, Sumi Makan और सबसे ज़्यादा आभारी हूँ अपनी वाइफ सरिता और बेटी खुशी के प्यार और सपोर्ट के लिए, जो हर छुट्टी के दिन मुझे बिना डिस्टर्ब किए कहानियाँ लिखने और रिकॉर्ड करने को प्रोत्साहित करती हैं। दोस्तों, धन्यवाद की लिस्ट बहुत लंबी है, पर शायद मैं किसी भी तरह से आप लोगों में से किसी के भी प्यार को चुका नहीं सकता। और ऐसा नहीं है कि जिनके नाम यहाँ नहीं हैं वो मेरे लिए कम इम्पोर्टेंट हैं। आप सब मेरे लिए इस चैनल के आकाश में फैले तारों की तरह हैं, जिनका मैं रोज़ बेसब्री से इंतज़ार करता हूँ। आप सबका मुझे प्यार और दुआएं देने के लिए बहुत शुक्रिया। और आप सबके लिए मेरा छोटा सा तोहफा ये आज की कहानी। आधी रात बीत चुकी थी। वैसे अब तक ज्ञानेश घर आ जाया करता था, पर आज उसे काफ़ी देर हो गई थी। वैसे तो उसने बताया था कि आज मिल में ओवरटाइम करना होगा, पर उस हिसाब से भी उसे अब तक आ जाना चाहिए था। रात के साथ साथ मालती की चिंता भी बढ़ती जा रही थी। स्वतंत्र भारत मिल कॉलोनी में काम करता था ज्ञानेश और वहीं मिल से मिले एक छोटे से क्वार्टर में रहता था। घर में उसकी बीवी मालती और एक छोटा छह महीने का बच्चा सोनू ही थे।
उसके माता पिता उत्तर प्रदेश में उसके गांव में ही रहते थे। उस वक्त जनवरी की काली सर्द रात चारों ओर सन्नाटा पसरा था। चांद तो नहीं, पर सड़क के दोनों ओर लगे खंभों पर लगे बल्बों में से कुछ एक दो जो अभी भी काम कर रहे थे, उनकी रोशनी सड़क के अंधेरे को यहां वहां से ढक रही थी। तो सड़क पर पूरी तरह अंधेरा तो नहीं था, पर कम रोशनी होने से सब ठीक से दिखाई भी नहीं दे रहा था। सर्दी की रात थी तो धुंध भी काफी थी। सिर्फ दो जोड़ी कदमों की आवाज सन्नाटे में गूंज रही थी। एक गर्म शॉल में लिपटा ठंड से ठिठुरता ज्ञानेश अपनी लेट शिफ्ट खत्म कर घर लौट रहा था। सड़क से कहीं कहीं निकली रोड़ी के टुकड़े बीच बीच में ज्ञानेश की चप्पल में अटक जाते थे, जिन्हें निकालने के लिए न चाहते हुए भी उसे रुकना पड़ता था। उसे तेज भूख लगी थी। पूरे आठ घंटे मेहनत करने के बाद वो काफी थक चुका था, पर फिर भी उसने अपने कदमों की तेजी बरकरार रखी थी। ज्ञानेश, जो भारत मिल में मजदूर था, देर रात बारह बजे अपनी शिफ्ट खत्म करके घर की ओर जा रहा था। रोज की तरह आज भी वो पैदल ही था। उसका घर मिल से कुछ दो तीन किलोमीटर दूर भारत मिल कॉलोनी में ही था। कुछ मजदूर मिल में बाहर से भी काम करने आते थे और कुछ इसी कॉलोनी से, पर रात की शिफ्ट में ज़्यादातर बाहर के मजदूर ही होते थे। कॉलोनी के मजदूर रात की शिफ्ट में ज़्यादा पैसे मिलने के बावजूद देर रात काम करना पसंद नहीं करते थे और इसकी वजह थी साथ की कॉलोनी का कब्रिस्तान। वो कब्रिस्तान जैसे रात ढलते ही जाग जाता था। बदकिस्मती से ज्ञानेश का घर कॉलोनी की आखिरी गली में था। वैसे तो रात में अकेले जाना उसके लिए आम बात थी, पर फिर भी कभी कभी इतनी रात गए कोई भी आवाज़ आती थी या हवा तेज चलती थी तो उसके पूरे बदन में सिहरन दौड़ जाती थी। इसके बावजूद हिम्मत कर तेज कदमों से चलता हुआ वो घर की ओर बढ़ रहा था। रास्ते में साथ की कॉलोनी की दीवार से सटा कब्रिस्तान, वहां से देर रात अजीब अजीब सी सीटियां सुनाई देती थी। वहां के बारे में पूछने पर किसी ने बताया था कि कुछ बददुआएं हैं जो रात को रूहों में बदलकर अजीब अजीब सी आवाजें करती हैं। ज्ञानेश लगभग रोज ही यहां से निकलते समय अपने कान कसकर बंद कर लेता था और कुछ पांच मिनट इतना तेज दौड़ता था कि किसी तरह ये रास्ता पार कर जाए। आज भी उसने भागकर किसी तरह रास्ता पार कर लिया और हाँफता हुआ पल भर को रुका ही था कि पीछे से सर्द आवाज आई, भाई माचिस है?
कोई मर्दाना आवाज़ थी। ज्ञानेश जम सा गया। उसे लगा जैसे उसके शरीर में खून है ही नहीं। उसका दिमाग एकदम सुन्न हो गया। दिल तेज तेज धड़कने लगा। हाथ पैर इतने ढीले पड़ गए कि हिलने की हिम्मत भी नहीं बची थी। अभी वो पीछे से आ रहा था तो उसे कोई दिखाई नहीं दिया था। न ही उसके साथ चलते किन्हीं कदमों की आहट उसने सुनी थी। फिर इतनी सुनसानियत में इतनी रात गए कौन माचिस मांग रहा था? उसने मन ही मन ऊपर वाले का नाम लिया और अपनी पूरी ताकत जमा कर बिना कोई जवाब दिए आगे चल पड़ा। इतनी सर्दी में भी उसके पसीने छूट रहे थे। कुछ तीन चार मिनट चलने के बाद फिर आवाज़ आई, अरे तेरे पास माचिस है? पर ज्ञानेश चलता रहा। उसका डर पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ चुका था, पर रुकने का तो सवाल ही नहीं था। उसने और तेज चलना शुरू कर दिया था। तभी अचानक फिर आवाज़ आई।
मैंने कहा, आपके पास माचिस है?
पर इस बार आने वाली आवाज़ एक औरत की थी। उसने पलट कर देखा तो पीछे पीली रेशमी साड़ी और कई सोने के गहने पहने उसकी बीवी मालती उसके छह महीने के बच्चे सोनू को अपनी गोद में उठाए पीछे खड़ी उससे माचिस मांग रही थी। उसकी आँखें एकदम पत्थर की हो चुकी थीं। माँ और बच्चा दोनों उस अंधेरी सड़क पर खड़े थे, लेकिन कोई हरकत नहीं कर रहे थे। आखिर इतनी रात गए उसकी बीवी और बच्चा यहाँ क्या कर रहे थे? परेशान सा ज्ञानेश पलटा और बोला, मालती, तुम यहाँ क्या कर रही हो? पर बिना कोई जवाब दिए मालती पलटी और चलते चलते सड़क की दीवार के आर पार होकर दीवार के दूसरी ओर जागते कब्रिस्तान की तरफ़ निकल गई। बड़ी हिम्मत करके, काफ़ी देर कोशिश करके ज्ञानेश ने एक बड़े से पत्थर का जुगाड़ किया और उसको घसीट कर दीवार के पास ले आया। किसी तरह उस पर चढ़कर दीवार के ऊपर चढ़ कब्रिस्तान में कूदा तो देखा कि वीरान कब्रिस्तान में कई कब्रों के बीच धीरे धीरे चलती मालती वहाँ कुछ आगे उसके बच्चे को साथ लिए चलती जा रही थी। मालती! मालती! चिल्लाता हुआ वो उसके पीछे भाग पड़ा, पर मालती बिना कोई जवाब दिए वहाँ एक कब्र पर चुपचाप जाकर बैठ गई। ज्ञानेश हैरान परेशान सा कुछ आगे बढ़ा और उस और अंधेरे में कहीं देखती अपनी बीवी के कंधे पर हाथ रख एक बार फिर आवाज़ दी, मालती, तुम यहाँ कैसे? पर मालती ने कोई जवाब नहीं दिया। ज्ञानेश ने उसका कंधा पकड़कर थोड़ा झंझोड़ा तो मालती ने ज्ञानेश को ज़ोर का एक धक्का मारा।
धक्का इतना तेज था कि वो थोड़ी दूर एक दूसरी कब्र के पास जाकर औंधे मुंह गिरा। उसका सर उस दूसरी कब्र के एक कोने पर जोर से लगा और सर से खून बहने लगा। उसे काफी दर्द हुआ और जोर का चक्कर आ गया, पर जैसे ही उसने किसी तरह होश संभाल कर वहां से उठने की कोशिश की और देखा तो वहां कोई नहीं था। उस सर्द रात को तारों भरे काले आसमान के नीचे उस बयाबान कब्रस्तान में अकेला खड़ा ज्ञानेश सख्ते में था। इतनी रात गए उस भयानक कब्रिस्तान में कैसे उसकी बीवी दीवार लांघ कर उसे धक्का दे गायब हो गई थी। और परेशानी की बात थी कि उसके साथ इतनी सर्द रात में एक छह महीने का बच्चा भी था। मालती तो वहां से जा चुकी थी। उसने सोचा कि जल्दी घर वापस पहुंचकर देखता हूं। उसने वापस आकर दीवार लांघने की कोशिश की, पर इस तरफ जमीन थोड़ी नीची होने से वो कई मर्तबा कोशिश करने के बावजूद दीवार पर चढ़ नहीं पाया, बल्कि उसके हाथ पैर इस कोशिश में कई जगह से छिल गए थे। उसने फैसला किया कि वो अब सामने के गेट से ही बाहर जाएगा। ये सोचकर वो पलटा और गेट की ओर जा ही रहा था कि वहां उसे एक बूढ़ा आग के पास बैठे दिखाई दिया। वो बूढ़ा हाथ सेक रहा था। उसके सामने जलती आग पर एक और हांडी थी जिसमें आग जल रही थी और उसी हांडी के ऊपर एक और छोटी सी तीसरी हांडी में कुछ पक रहा था, जिसे उसने उस हांडी में पड़ी एक इंसानी हड्डी से हिलाना शुरू कर दिया था। उसने वह हांडी जलती आग से उतार हाथ में उठाई और उसमें उंगली डुबोकर कुछ निकालकर चाटने लगा। न तो दहकती हांडी से उसके हाथ जले और न ही उसमें पकते उबलते खाने को उंगली से मुंह में डालते हुए उसकी जीप। जाने क्यों ज्ञानेश सर्दी से कांपता हुआ भी उस बूढ़े के पास खींचा चला गया और वहां जाकर खड़ा हो गया। उसने देखा बूढ़े की शक्ल एकदम किसी इंसानी खोपड़ी की तरह थी। शायद नाम को ही सूखे मांस की एक पतली परत उसके चेहरे पर रही होगी। उसकी बेजान आंखें उसकी खोपड़ी के काले गड्ढों में धसी हुई थीं। मुंह के दांत जैसे मुंह के बाहर आने को हो रहे थे। उसकी लंबाई इतनी थी कि बैठे बैठे भी वो वहां खड़े ज्ञानेश से आंख से आंख मिलाकर बात कर रहा था।
भूख लगी है तुझे? ये ले, ये खाएगा।
खर कराती सी आवाज में उसने ज्ञानेश से पूछा,
और इस काले वक्त में यहां कैसे आया तू? क्या तेरा भी कोई रिश्तेदार दिखा तुझे?
मतलब? ज्ञानेश ने हैरान होते हुए पूछा।
मतलब ये कि तू कोई पहला नहीं है जिसने ऐसे किसी को देखा है। जिसे तूने देखा वो तेरी जान पहचान का नहीं, बल्कि खूँख़ा है।
जब दिन और रात दोनों सोने को होते हैं ना तो यहाँ सिर्फ़ वीरानी नहीं, खूँख़ा तैरता है। हर रात वो किसी न किसी को अपने आसपास से गुजरता दिखाई देता है। गुजरने वालों के कानों के पास सांस लेता सुनाई देता है।
बूढ़े ने जवाब दिया, Khoonkha? Khoonkha कौन? और बाबा, तुम कौन हो? और इतनी रात गए यहाँ क्या कर रहे हो? ज्ञानेश ने घबराते हुए पूछा।
मैं आग पका रहा हूँ लड़के। तेरे पास माचिस है?
उस डरावने चेहरे वाले बूढ़े ने उसकी बात सुन दूसरी ओर थूका और फिर खरखराते गले से निकलती सर्द आवाज़ में जवाब दिया और जलती हांडी में से निकालकर कुछ सुलगते हुए अंगारे अपने मुँह में रख लिए और उन्हें अपने सदियों पुराने हड्डी में तब्दील हो चुके जबड़ों से चबाते हुए बोला।
मरा Khoonkha एक छलावा है, जो किसी ज़िंदा इंसानी सूरत में रात गए आस पास से गुजरने वालों को धोखा देता है, उन्हें छलता है। इंसान ही नहीं कभी कभी तो जानवरों की सूरत भी ले लेता है। कौन जाने किसकी शक्ल लेकर वो किसके सामने कब आ जाए। तुझे भी कोई मिला है क्या?
बूढ़े ने बिना आँख झपकाए पूछा। ज्ञानेश का डर के मारे बुरा हाल हो चुका था। बाबा, मुझे तो ऐसा कोई नहीं मिला, बल्कि मेरी पत्नी मेरे बच्चे को लिए उस दीवार को खड़े खड़े पार कर गई और इस कब्रिस्तान में घुस आई। अभी कुछ देर पहले ही मुझे जोरदार धक्का देकर कहीं गायब हो गई। बस उसी की तलाश में घर लौट रहा था कि आप दिख गए और पता नहीं क्यों बजाय घर जाने के मैं आप तक खिंचा चला आया। और बाबा, तुम मुझसे माचिस क्यों मांग रहे हो? यहाँ इतनी आग जलाए बैठे हो तो माचिस का क्या करोगे? ज्ञानेश ने पूछा।
जिसकी आग हो वो उसे ही तपाती है, समझा? मैं अपनी आग में तप रहा हूँ, तुझे अपनी आग में तपना होगा। हर कोई खुद को जलाने वाली आग लेकर पैदा हुआ है। कोई जीते जलता है तो कोई मरकर। आ यहाँ बैठ, मेरी आग जल रही है। चाहे तो थोड़ी उधार ले ले, बाद में चुका दियो।
ज्ञानेश की समझ नहीं आया, पर सर्दी से मजबूर वो आग सेकने बैठा ही था कि तभी उसकी नज़र आग में धधकती लकड़ियों की ओर गई। पर वो शैतानी आग लकड़ियों या कोयलों से नहीं, बल्कि उस बूढ़े की सफ़ेद हड्डी हो चुकी टांगों पर चल रही थी। बूढ़ा अपनी लंबी बाँस सी सूखी टांगें फैलाए बैठा था। उस उबलती हांडी में उंगली डाल निकाल कुछ खा रहा था और उन जलती टांगों से निकलती आग पर वो अपने ही हाथ सेंक रहा था। खाते खाते उसने वो हांडी आगे की और बोला,
ताज़ा इंसानी दिमाग उबल कर तैयार हो चुका है। थोड़ा खाएगा?
ज्ञानेश डर से वहीं जम गया। तभी बूढ़ा बोला,
अरे पागल, ऐसा कभी होता है कि कोई ज़िंदा जान चलते चलते दीवार पार कर जाए या बैठे बैठे गायब हो जाए? देख मुझे, अब मुझ बूढ़े की शक्ल में बैठा है वो, यहीं तेरे सामने। अब छलावा है तो छलेगा ही ना।
और बूढ़ा तेज तेज हंसने लगा। उस अंधेरे कब्रिस्तान में उसके रोंगटे खड़े कर देने वाले ठहाके गूंज रहे थे। उसकी टांगों पर लगी आग में उसके बचे खुचे दांत अंगारों से चमक रहे थे। तभी बूढ़े की टांगों से निकलती आग की लपटों ने उस बूढ़े को सर तक पूरा ढक लिया। तभी वो बूढ़ा उठा। उसकी लंबाई वहाँ लगे पेड़ों के बराबर लग रही थी। आग की लपटों में घिरा हुआ न तो वो चिल्लाया और न ही घबराया, और इसके पल भर बाद ही वो आग और वो बूढ़ा ऐसे गायब हो गए जैसे वहाँ कभी थे ही नहीं। ज्ञानेश के शरीर और दिमाग दोनों को जैसे लकवा मार गया था। ये देख सुनकर ज्ञानेश पसीने से तर बतर थर थराता हुआ वहीं बेहोश हो गया। थकान और डर के असर से वो काफ़ी देर तक वहीं कब्रिस्तान की ज़मीन पर पड़ा रहा। उसकी आँख तब खुली जब लालटेन लिए एक आदमी, जो शायद उस कब्रिस्तान का चौकीदार ही था, उसने ज्ञानेश को हिलाते हुए पूछा, अरे कौन है तू? अंदर कैसे आ गया? प, पानी पिला दो थोड़ा। ज्ञानेश घबराते हुए बोला। लालटेन की रोशनी में ज्ञानेश के चेहरे पर पसीने की बूंदें साफ़ चमक रही थीं। उसका दिल धौंकनी सा धड़क रहा था। उसकी हालत देख चौकीदार को तरस आ गया और उसने अपनी झोंपड़ी की ओर इशारा करते हुए उसे कहा, चल, उठ, वहाँ चलकर पानी पी ले। ठंड से जम गया है तू, पर फिर भी तेरे पसीने बंद नहीं हो रहे हैं। और इसके साथ ही वो ज्ञानेश को उठाकर कब्रिस्तान के कोने में बनी अपनी झोंपड़ी की ओर चल पड़ा। कब्रिस्तान में यहाँ वहाँ से अजीब अजीब सीटियाँ सुनाई दे रही थी। कई बार तो ज्ञानेश को लगता जैसे रूहें उसके कानों में धीरे से कुछ कह रही हैं। तभी उसे लगा जैसे एक सर्द सी हवा उसके कानों के पास से गुजरी है, उसके कानों में धीरे से कह रही है, भाग जा, भाग जा, भाग जा।
इन आवाजों को सुन ज्ञानेश बार बार गिरने को हो रहा था। उसने हिम्मत कर चौकीदार से कहा, आप रहने दो, मैं चलता हूँ, मुझे बस गेट बता दो कहाँ है, मैं चला जाऊंगा। इतनी रात में कैसे जाएगा? सुन नहीं रहा, रूहें बुला रही हैं, भागने को कह रही हैं ना, पर दरअसल वो तुझे अपने पास बुला रही हैं। रात में कब्रिस्तान के दरवाजे पर पहरा देती हैं ये, मैं जानता हूं। उन आवाज़ों पर ध्यान मत दे, बस चुपचाप चलता चल। और वो चौकीदार किसी तरह उसे संभालता हुआ कब्रिस्तान के एक कोने पर बनी अपनी छोटी सी झोपड़ी में ले आया। झोपड़ी के अंदर घुप अंधेरा था। चौकीदार लालटेन लेकर अंदर घुसा तो थोड़ी रोशनी हुई। अंदर एक दीवार के साथ लगी खाट पर कोई सो रहा था। झोपड़ी बहुत ही पुरानी थी और वहां बड़ी गंदी बदबू फैली थी। चौकीदार ने ज्ञानेश को एक और बैठाकर थोड़ा पानी पिलाया और बोला, कुछ खाएगा? और साथ ही खाट पर सो रही एक औरत को उठाते हुए बोला, अरे सुन, उठ, कुछ खाने को पड़ा है? नहीं रखा तो दो रोटी ही बना दे। इधर ज्ञानेश को डर, ठंड और भूख बुरी तरह सता रही थी। उसने ना तो हाँ की और ना ही ना, और थकान के मारे बदहवास सा चुपचाप वहीं एक कोने में जमीन पर बैठा रहा। वो औरत शायद चौकीदार की बीवी ही थी। उसका चेहरा पूरी तरह ढका था। उसने बिना कोई जवाब दिए उठकर पास रखा एक बर्तन चूल्हे पर चढ़ा दिया। ठंड काफी है, मैं दरवाज़ा बंद कर देता हूँ, चौकीदार ने कहा और झोंपड़ी का दरवाज़ा बंद कर दिया। ज्ञानेश बुरी तरह घबराया हुआ था और अभी ये सोच ही रहा था कि ये सब क्या हो रहा है कि तभी उसने देखा कि चूल्हे पर चढ़े बर्तन से धुआं निकलना शुरू हो गया है। पर परेशान कर देने वाली बात यह थी कि चूल्हे में कोई आग नहीं जल रही थी। इसके बाद वो बर्तन उतारकर तवा चढ़ाया गया और रोटियां बेलकर तवे पर डाल दी गईं। जाने कैसे कुछ देर में रोटियां भी पक गईं। जल्दी ही चौकीदार की बीवी ने गर्मा गर्म सब्जी के साथ दो रोटी उसके सामने रख दी। भूख से बेहाल हुआ ज्ञानेश पागलों की तरह खाने पर टूट पड़ा। पर तभी उसके मुंह में हड्डी जैसा कुछ आया तो खाना रोक हल्की रोशनी में उसने देखा वो एक इंसानी उंगली थी।
तभी उसकी बीवी बोली, थोड़ा अचार लोगे? और उसने मसाले में लिपटे दो मांस के टुकड़े एक चम्मच से ज्ञानेश की थाली में डाल दिए। ज्ञानेश की नज़र उस औरत के पैरों की ओर गई तो उसे दिखा कि उस औरत के पैर उल्टे थे। दहशत से बुरी तरह कमज़ोर पड़ चुके ज्ञानेश ने थाली एक और फेंक वहीं उल्टी कर दी। उसे लगा जैसे उसकी जान ही निकल जाएगी। इतने में वो दोनों मियाँ बीवी उन मांस के टुकड़ों पर टूट पड़े और उठाकर एक एक दोनों ने अपने मुँह में डाल लिया और अब वो दोनों ज्ञानेश को देख रहे थे। उल्टी कर अभी उसने मुँह उठाया ही था कि उसका मुँह खुला का खुला रह गया। वो औरत अचानक से उस चौकीदार के कंधों पर कूद कर बैठ गई और दोनों ज़ोर ज़ोर से ठहाके लगाने लगे। ज्ञानेश ने आव देखा न ताव और कब्रिस्तान के दरवाजे की ओर दौड़ लगा दी। और उसके पीछे वो चौकीदार भी उस औरत को उठाए ज्ञानेश की ओर दौड़ पड़ा। ज्ञानेश ने सामने देखा तो उसकी बीवी मालती सामने कब्रिस्तान के दरवाजे पर खड़ी उसे आवाज़ लगा रही थी। वो और तेज दौड़ पड़ा। पर फिर भी तीन चार मिनट लगातार दौड़ने के बाद भी वो गेट तक पहुँच नहीं पा रहा था। जितनी आगे वो जाता, गेट और दूर होता जाता। पीछे आ रहे चौकीदार और उसके कंधे पर बैठी उसकी बीवी अब उसके काफ़ी पास आ गए थे। और सामने बंद गेट के ऊपर से खूँख़ा, जो उस बूढ़े के रूप में था, जलती टांगों से उस गेट पर चढ़ धीरे धीरे बाहर से अंदर की ओर उतर रहा था। कुछ ही पलों में वो अंदर उतर आया और अपने दोनों हाथ ज्ञानेश की बीवी मालती के सामने फैला दिए। मालती ने अपना छह महीने का बच्चा सोनू सीधा उसके हाथों में उछाल दिया और उस बच्चे को ले वो बूढ़ा वापस उस गेट पर चढ़ने लगा। ज्ञानेश ज़ोर से चिल्लाया, मालती, ये क्या कर रही हो? पागल तो नहीं हो गई? पर मालती बिना कोई आवाज़ दिए चलते चलते उस गेट के आर पार निकल गई। अपने बच्चे को खतरे में देख ज्ञानेश ज़ोर से चिल्लाया, पर पीछे से उसके पास आ चुके चौकीदार और उसके कंधों पर बैठी बीवी में से एक ने उसके मुँह पर हाथ रख ज़ोर से दबा दिया और दूसरे ने उसे ज़ोर से धक्का दे ज़मीन पर गिरा दिया। ज्ञानेश अब होश खो चुका था। सुबह सूरज की पहली किरण के साथ ज्ञानेश की आँख खुली। वो अकेला कब्रिस्तान की ज़मीन पर पड़ा नीले आसमान के नीचे सांस लेने की कोशिश कर रहा था। वहाँ न तो वो पति पत्नी थे और न ही कोई झोपड़ी, न ही बूढ़ा मालती या उनका बेटा सोनू।
खुले आसमान के नीचे पड़ा ज्ञानेश सर्द हवा के झोंकों से अभी भी कांप रहा था। हवा के झोंके उसे छूते हुए ऐसे निकल रहे थे जैसे वो उसे कब्रिस्तान के बाहर धकेल रहे हों। उसके कानों के पास से फिर सरसराती हुई एक आवाज़ गूंजी, भाग जा, भाग जा। उसने अपनी सारी हिम्मत जमा की और तेज कदमों से चल पड़ा। कुछ ही देर में जंग खाया बड़ा सा पुराना लोहे का गेट एकदम उसके सामने था। उसके ज़ोर से धकेलने पर कब्रिस्तान का दरवाज़ा खुल गया। रात के वाक़े से वो फक सफ़ेद पड़ चुका था। उसे रह रह कर उल्टी हो रही थी। कॉलोनी में रहने वाले लोग उसकी बीवी के साथ मिलकर उसे जगह जगह ढूंढ रहे थे। लगभग खुद को घसीटता हुआ किसी तरह वो घर पहुँचा तो सबकी सांस में सांस आई। उसे तेज बुखार आया था। मालती और ज्ञानेश एक दूसरे को वापस पाकर बहुत खुश थे। डॉक्टर को बुलाया गया। ज्ञानेश का बुखार काफ़ी तेज था। डॉक्टर ने दवाई के साथ इंजेक्शन दिया और हफ्ता भर घर पर आराम करने की हिदायत देकर चला गया। दवा के असर से पूरा दिन ज्ञानेश सोता रहा, पर शाम को आंख खुलने पर अब वो बेहतर महसूस कर रहा था। मालती ने चाय बनाई और दोनों साथ बैठ चाय पीने लगे। ज्ञानेश की गोद में लेटे सोनू के हाथ पैर ज़ोर से हिल हिलकर दोनों का मन मोह रहे थे। इसके बाद ज्ञानेश ने कभी भी नाइट शिफ्ट में काम नहीं किया।